Hello friends, welcome to saleem ki gali. और आज दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपकी टेल लाइट जो होती है, जो ब्रेक लाइट होती है पीछे की, वो अगर आपकी डायरेक्ट हो जाए तो उसको कैसे ठीक करें। क्योंकि दोस्तों आज मेरी गाड़ी में ये प्रॉब्लम आ गई है, वो भी मैंने अचानक से देख लिया। जब मेरी गाड़ी खड़ी हुई थी तो उसकी जो टेल लाइट होती है वो जली हुई थी, जबकि गाड़ी मेरी बिल्कुल लॉक थी और बंद पड़ी हुई थी, फिर भी टेल लाइट उसकी डायरेक्ट जल रही थी। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं यही आपको ठीक करना बताऊंगा कि कैसे आप अपनी डायरेक्ट हुई टेल लाइट को कैसे ठीक कर सकते हैं।
तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हमारी जो ब्रेक लाइट है वो ऑन हुई पड़ी है। यहाँ पर ये देख सकते हो दोस्तों, ये वाले दोनों बल्ब जल रहे हैं और इधर का भी मैं आपको दिखा देता हूँ दूसरी साइड का। तो ये वाला बल्ब भी हमारा जल रहा है, ये नीचे वाला मेरा बल्ब खराब है तो इसलिए ये जल नहीं रहा है। और अब मैं आपको गाड़ी के अंदर जाके दिखा देता हूँ। गाड़ी के अंदर जो है दोस्तों मैंने देख सकते हो यहाँ पर चाबी मेरे हाथ में है और गाड़ी का इग्निशन ऑफ है। और यहाँ पर देख सकते हो स्पीडोमीटर में भी कोई लाइट नहीं जली है क्योंकि इग्निशन ऑफ है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ हैंड ब्रेक भी मैंने डाउन किए हुए हैं। हैंड ब्रेक को मैंने इसलिए डाउन करके रखा हुआ था क्योंकि मैं देखना चाहता था कि मेरे हैंड ब्रेक का जो स्विच होता है वो तो नहीं ख़राब हो गया है, तो हैंड ब्रेक को मैं डाउन कर रहा हूँ या अप कर रहा हूँ तब भी उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, वो लगातार हमारी जो बैक लाइट है वो जले जा रही है। ठीक है दोस्तों, हैंड ब्रेक को ऊपर करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ जो हमारी बैक लाइट है वो लगातार जले ही जा रही है। दोस्तों हैंड ब्रेक से हमारी इस लाइट पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले जो हमारे केबिन के अंदर फ्यूज बॉक्स होता है उस फ्यूज बॉक्स में से हमें ढूंढना है स्टॉप लैंप वाला जो हमारा फ्यूज़ होता है, ये लिखा हुआ है, ये जो हमारा ऊपर से तीसरे नंबर पर है पंद्रह एम्पियर का फ्यूज़ है, स्टॉप लैंप वाला, स्टॉप एल पी लिखा हुआ है इस पर। ठीक है दोस्तों, तो इस वाले फ्यूज़ को हमें यहाँ से निकाल देना है। वो इसलिए निकालना है दोस्तों क्योंकि जो हमारी बैटरी है वो ड्रेन ना हो जाए, क्योंकि काफ़ी देर से मेरी ये जो बैक लाइट है वो जल रही है, तो मुझे पता नहीं कितनी देर से जल रही है। तो सबसे पहले मैं अपनी उस बैक लाइट को बंद करूंगा इस फ्यूज़ की मदद से। तो दोस्तों ये तीसरे नंबर का पंद्रह एम्पियर का जो फ्यूज़ है उसको मैं इस फ्यूज़ निकालने वाले टूल की मदद से जो है इसको बाहर निकाल लूँगा। और फ्यूज़ को बाहर निकालने के बाद मैं पहले इस फ्यूज़ बॉक्स को बंद कर देता हूँ और साथ ही आपको ये भी दिखा देता हूँ जो हमारी टेल लाइट है वो बंद हो चुकी है, जो कि लगातार जल रही थी। तो दोस्तों फ्यूज़ निकालने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि ताकि हमारी बैटरी ड्रेन ना हो और सिर्फ बैटरी को बचा सके, लेकिन इसका ये प्रॉपर इलाज ये नहीं है कि फ्यूज़ निकाल दो। तो इसका जो प्रॉपर इलाज मैं आपको अभी बताने वाला हूँ आगे इस वीडियो में, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, नहीं तो आपको समझ नहीं आएगा कि क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये हमारा ब्रेक पैडल जो है इसके अंदर यहाँ पर एक स्विच लगा होता है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर ये आप देख सकते हो ये वाला जो स्विच होता है ये हमारी टेल लाइट का स्विच यहाँ पर लगा होता है। तो इस स्विच को प्रेस करने के लिए हमारे ब्रेक पैडल के लीवर के अंदर एक रबड़ का पैड लगा होता है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा। ये देख सकते हो दोस्तों जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ऐसा कुछ इस पर रबड़ का पैड लगा होता है, जो कि मेरे इस ब्रेक लीवर में अभी फ़िलहाल नहीं है क्योंकि वो टूट चुका है, मतलब टूट क्या गया है, पुराना हो गया था काफ़ी, तो वो टूट टूट कर यहाँ से निकल गया है। दोस्तों मैं आपको उसकी हालत भी दिखा दूंगा कि वो कैसे, उसके कितने टुकड़े हो गए हैं। तो अभी ये लीवर जो है हमारा सिर्फ उस पर टच नहीं हो पा रहा है जो स्विच है, तो वो वैसे ही वहीं पे रुका हुआ है, तो इसलिए हमारी लाइट जो है बंद नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों देख सकते हो इसके टूटकर कितने टुकड़े हो चुके हैं, जो कि अब समझ में भी नहीं आ रहा है कि ये क्या चीज़ होगी। आप देख सकते हो एक साइड में स्क्रीन पे नया आपको दिख रहा होगा और ये कैसा आपको दिख रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये एक पुराना रबड़ पैड है जो कि बाइक के पिछले टायर में लगाया जाता है। आपने भी कभी देखा होगा बाइक के ब्रेक ड्रम में ये फिट करा जाता है। तो इसको मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ और इसमें से एक काट कर जो है छोटा सा ब्रेक स्टॉपर बनाने वाला हूँ अपने गाड़ी के लिए। दोस्तों आप बोलोगे मुझे कि तू नया क्यों नहीं खरीद लेता, इतनी मेहनत क्यों कर रहा है इसमें। तो दोस्तों मैंने इसको ऑफलाइन तो मैं गया नहीं हूँ इसको ढूंढने, क्योंकि मुझे लगता नहीं है कि ये मुझे मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इतनी बड़ी दुकान नहीं है जो ताकि ये इतने छोटे छोटे पार्ट मुझे यहाँ पर मिल जाए। इसलिए दोस्तों मैं इसको ये काट कर बना रहा हूँ। और दोस्तों ये मैंने ऑनलाइन सर्च किया तो ऑनलाइन मुझे ये बहुत ज़्यादा महंगा मिल रहा था, जिसके प्राइस तीन हज़ार से ऊपर थे। दोस्तों अब मुझे पता नहीं इतनी छोटी सी चीज़ ये इतनी महंगी क्यों है, इसलिए दोस्तों मुझे अपनी क्रिएटिविटी दिखानी पड़ी इसको बनाने के लिए। और देख सकते हो दोस्तों कुछ उसी तरीके से ये बन गया है। और अब मैं इसको घिसकर थोड़ा सा पतला कर लूँगा यहाँ से। और दोस्तों मैंने इसे घिसकर प्रॉपर तैयार कर लिया है और अब इसे लगाने का तरीका भी मैं बता देता हूँ। दोस्तों जो हमारा ब्रेक लीवर है उसको नीचे की तरफ दबा देना है पूरा। और दबाने के बाद दोस्तों ये जो हमने रबड़ का स्टॉपर बनाया है, इस रबड़ के स्टॉपर को यहाँ पर रखना है कुछ इस तरीके से। और जो हमारे ब्रेक लीवर में एक होल बना होता है तो जो उस होल के अंदर इसको डालना है। तो दोस्तों थोड़ी मुश्किल ज़रूर आएगी पर हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर वो होल मैंने यहाँ पर इस स्टॉपर को लगा दिया है। और लगाने के बाद दोस्तों हमारा जो ब्रेक लीवर है उसको ऊपर की साइड कुछ इस तरीके से इस पे दबाव डालना है ताकि जो इस ये हमारा जो रबड़ का स्टॉपर बनाया है ये होल के अंदर चला जाए। और दोस्तों काफ़ी मेहनत करने के बाद हमारा जो ब्रेक स्टॉपर बनाया था हमने वो हमारा प्रॉपरली वर्क करने लगा है। ये देख सकते हो दोस्तों जैसे ही मैं अपना ब्रेक लीवर प्रेस कर रहा हूँ तो हमारा जो स्विच का बटन होता है वो भी यहाँ पर वर्क करने लगा है। देख सकते हो दोस्तों जैसे ही लीवर ऊपर नीचे हो रहा है तो स्विच बटन भी यहाँ पर वर्क करने लगा है। और दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर लाइट और ब्रेक का लाइव डेमो दिखाने वाला हूँ कि हमारी लाइट प्रॉपर वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। लेकिन लाइव डेमो दिखाने से पहले जो हमारा हमने स्टॉप लैंप का वो निकाला था फ्यूज, यहाँ पर वो लगाना पड़ेगा हमें। तो पहले मैं आपको वो फ्यूज़ लगा के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमने पंद्रह एम्पियर का ये तीसरे नंबर वाला फ्यूज़ निकाला था, तो मैं जल्दी से यहाँ पर ये फ्यूज़ लगा के आपको दिखा देता हूँ। तो सिंपली जो है फ्यूज़ को ऐसे कुछ पकड़ना है यहाँ पे इस तरीके से और इसको सिर्फ अंदर की तरफ प्रेस कर देना है, तो हमारा यहाँ पर फ्यूज़ लग जाएगा। तो देख सकते हो दोस्तों हमारी यहाँ पर लाइट प्रॉपर वर्क करने लगी है।
तो दोस्तों आप भी अपनी टेल लाइट के स्विच को कुछ इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।